हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और मैं आप सभी का अपने YouTube channel Adhyan Adda पे हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग ज्योग्राफी और जब जब ज्योग्राफी में भी चैप्टर वन जो है यह कंप्लीट हो चुका है और आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर टू का Objective Question answer. सेशन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बहुत सारे अच्छे क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं, आपको बहुत मजा आएगा इस सेशन में। यह सेशन जो है 2024 के Board Exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है जो बच्चे हिंदी माध्यम के हैं, क्योंकि मैं हिंदी माध्यम का के बच्चों को पढ़ाता हूं, इसलिए उन्हीं को ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। और इस चैप्टर का जो नाम है, चैप्टर का नाम है प्रवास प्रकार, यानी कि प्रवास के जो प्रकार है, प्रवास होता है आ, आ, जो आदमी है, अभी इंसान के संदर्भ में ही बात करेंगे, जो लोग हैं उनका एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, इसका कारण क्या है और परिणाम क्या है इस चैप्टर में, इससे रिलेटेड जो भी Important Question answer है हम सब इस चैप्टर में करने वाले हैं सारे question answer. तो हमारा ये जो शेड्यूल है आपके आपको सामने है, शेड्यूल या ज्योग्राफी है, और ज्योग्राफी जो है आज, ज्योग्राफी आज मंडे है, तो आज हम लोग ज्योग्राफी की क्लास करने वाले हैं। और I hope आपको शेड्यूल पूरी तरीके से याद हो गया होगा कि कौन से दिन कौन सी क्लास चल रही है, और जिन बच्चों को नहीं पता है उनको, उनके लिए तो इसलिए मैं लेकर के आता हूँ। और साथ ही साथ जो इसका टाइमिंग है ये आठ बजे शाम में डेली हो रहा है। और अगर आप लोगों ने इससे पहले चैप्टर वन का वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देखिएगा, आपको बहुत ही मजा आने वाला है। आप लोग प्लेलिस्ट में भी ढूंढ सकते हैं Adhyan Adda के यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में, और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक देने की कोशिश करूंगा या इसका लिंक जो है मैं दे दूंगा। उसके बाद सेशन अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को, ताकि मेरा जो मोटिवेशन है बना रहे और मैं और ज़्यादा मेहनत करता रहूँ आप लोगों के लिए और आपको और नए नए कंटेंट जो है ये ला करके देता रहूँ। ठीक है, बढ़ते अपने सेशन पे, बढ़ते अपने सेशन पे। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, जस्ट वेट, ये क्या हो गया, ठीक है। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने कि प्रवास से संबंधित जनगणना में, यानी कि जो लोगों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना होता है, स्थानांतरण होता है, उसी को प्रवास कहते हैं। उससे संबंधित जनगणना में पहला मुख्य संशोधन किस वर्ष किया गया था? अगर आप लोग जानते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए कि आज ये जो संशोधन हुआ था, पहला मुख्य संशोधन यह किस वर्ष हुआ था। तो पहला मुख्य संशोधन जो हुआ था ये हुआ था 1961 में। कब हुआ था? 1961, 1961 में हुआ था। यानी कि मुख्य संशोधन कहने का क्या अर्थ है कि यानी कि जब 1961 में संशोधन हुआ तो दो बातों का ध्यान दिया गया यहाँ पे। कौन-कौन सी बातें थी कि जन्म का स्थान, जन्म का स्थान यानी कि संबंधित व्यक्ति की जो जो जन्म हुआ, संबंधित व्यक्ति का जन्म हुआ वह किस स्थान पे हुआ है, और साथ ही साथ निवास का समय यानी कि वह वह कितने समय से जो है वहां पे रह रहा है। लेकिन 1961 से पहले सिर्फ एक ही चीज थी जिस वजह, जिस आधार पे जनगणना की जा रही थी, जन्म का स्थान यानी कि किस स्थान पे पैदा पैदा किस स्थान पे उस व्यक्ति की पैदा हुई, उस व्यक्ति का जन्म हुआ, माफ कीजिएगा, किस स्थान पे उस व्यक्ति का जन्म हुआ है। लेकिन बाद में निवास का स्थान भी इसमें ऐड कर दिया गया, इसलिए ध्यान रखिएगा पहला मुख्य संशोधन जो हुआ था यह 1961 में हुआ था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रवास के कारणों पर सूचना का समावेश किस वर्ष की जनगणना में किया गया? 1961 है, 1971 या 1981 या इनमें से कोई नहीं। जो सूचना का समावेश किया गया यानी कि इकसठ के बाद, इकसठ के बाद और भी सारी सूचनाएं ली गई लोगों से कि अगर आपकी, आपका जो जन्म हुआ ये कहाँ पर हुआ या संबंधित व्यक्ति का जन्म कहाँ पर हुआ है, तो मा, मा, वो कहेगा जो बिहार में हुआ है। मान, मान लीजिए कि अगर आपका कोई आ, कोई गांव है ए, ठीक है, गांव है कोई ए गांव है, इस गांव में जनगणना चल रही है, लेकिन संबंधित व्यक्ति के बारे में जो जानकारी मांगी जा रही है उसका जन्म गांव ए में नहीं हुआ, उसका जन्म हुआ गांव बी में, गांव बी में हुआ या किसी शहर में हुआ, किसी भी जगह हुआ या किसी दूसरे राज्य में हुआ या किसी दूसरे देश में हुआ, कहीं भी हो सकता है। तो संबंधित व्यक्ति के बारे में अब जानकारी मांगी जाने लगी कि किस शहर में हुआ या किस गांव में हुआ, ठीक है, या अग, तो उसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारियां थी जो जो मांगी जाने लग गई। इसी वजह से इसको जो कहा गया है 1981 को जनगणना का यह सूचना का समावेश था, यानी कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो थी वह जनता से ली जा रही थी, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। 2001 की जनगणना के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय अप्रवासियों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत अप्रवासी पड़ोसी देशों के हैं जो भारत में लोग आ रहे हैं, ठीक है। मैं मैं एग्जांपल ले लेता हूं, एक तो भारत, ठीक है, एक तो भारत और दूसरा मैं बांग्लादेश का एग्जांपल लेता हूं, दूसरा मैं बांग्लादेश का एग्जांपल लेता हूं। तो बांग्लादेश जो से जो लोग हैं वह कहाँ आ रहे हैं? इंडिया आ रहे हैं, ठीक है, इंडिया आ रहे हैं। तो इंडिया के लिए वो क्या कहलाएंगे? अप्रवासी कहलाएंगे, यानी कि इंडिया में आ रहे हैं। वहीं इंडिया के लिए यह अप्रवासी या आप्रवासी कहलाएंगे, आप्रवासी कहलाएंगे। वहीं बांग्लादेश के लिए इनको उत्प्रवासी कहा जाएगा, यानी कि वो लोग बांग्लादेश से इंडिया चले आए, बांग्लादेश के लिए ले वो उत्प्रवास कर गए हैं, इसी वजह से उनको उत्प्रवासी कहा जाएगा, यानी कि बांग्लादेश छोड़ चुके हैं और कहाँ आ गए? इंडिया आ गए, यानी कि इंडिया वो प्रवास कर चुके हैं, इसलिए उनको इंडिया में अप्रवासी या आप्रवासी कहा जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा अप्रवासी का मतलब। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि 2001 की जनगणना के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय अप्रवासियों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत जो अप्रवासी है पड़ोसी देशों से, भारत के पड़ोसी देश, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, म्यांमार, यानी जिन बर्मा पहले जिसको कहते थे, इन सब देशों से है। तो टोटल कितना परसेंट हो जाएगा? 2001 की जनगणना के अनुसार छियानवे प्रतिशत। कहीं कहीं पर आपको 95.5 परसेंट भी मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको 95.5 परसेंट भी मिलेगा, लेकिन एनसीईआरटी जो लिखती है, एनसीईआरटी छियानवे परसेंट लिखता है और हम लोग एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, ये आपको अच्छे से पता होगा। तो कितना हो जाएगा? 96 परसेंट। ठीक, और टोटल संख्या कितनी थी? अगर कुल संख्या पूछेगा, हालाँकि क्वेश्चन है, क्वेश्चन के माध्यम से करवाएँगे, कुल संख्या पूछेगा तो कुल 50 लाख लोग जो है, कुल 50 लाख लोग आए थे, जिसमें से 60 प्रतिशत यानी कि यानी कि जो 30 लाख लोग थे, 30 लाख लोग जो थे यह बांग्लादेश से आए थे। कहाँ से आए थे 30 लाख लोग? ये ये 30 लाख लोग बांग्लादेश से आए थे। ठीक है, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आ, बिल्कुल टेंशन लेने की कोई बात नहीं, इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूँगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? 2015, 19 और 21 में लगातार पूछा गया क्वेश्चन है। पुरुष प्रवास, प्रवास का मुख्य कारण यानी कि जो पुरुष होते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान क्यों जाते हैं, जो मुख्य कारण क्या है, यहाँ पूछ रहा है मुख्य कारण क्या है। वैसे तो विवाह के लिए भी जाते हैं, शिक्षा के लिए जाते हैं, रोजगार के लिए जाते हैं, काम के लिए जाते हैं, व्यवसाय के लिए जाते हैं, स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए जाते हैं, लेकिन जो मुख्य कारण है वह क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा? काम और रोजगार। ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आप लोग जानते हैं तो प्लीज आंसर जरूर करिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं? देखिए दो शब्द होता है, ठीक है, अंतःराज्यीय, अंतःराज्यीय और दूसरा होता है अंतरा, ठीक है, अंतराराज्यीय लिखा जाता है, इसी को अंतरराज्यीय भी बोलते हैं, ठीक है, या इस वाले सेक्शन इसको अंतरराज्यीय भी बोलते हैं, माफ कीजिए इसको नहीं, इसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो अंतरराज्यीय का जो अर्थ होता है, अंतरराज्यीय का जो अर्थ होता है कि जैसे मैं बिहार का एग्जाम्पल लूँ तो बिहार में ही लोग एक जिले से दूसरे जिले, एक स्थान से दूसरे स्थान, जैसे पटना से गया गए, गया से दरभंगा गए, दरभंगा से नालंदा चले गए, नालंदा से फिर शिवहर चले गए, भागलपुर चले गए, तो यह हो जाएगा अंतरराज्यीय। लेकिन अंतरराज्यीय जो हो जाएगा एक राज्य से दूसरे राज्य, यानी कि बिहार से गए बंगाल चले गए, पश्चिम बंगाल चले गए, पश्चिम बंगाल के लो, लोग कुछ लोग चले गए पंजाब, पंजाब के कुछ लोग चले गए दिल्ली, दिल्ली के कुछ लोग चले गए महाराष्ट्र। तो यह हो जाएगा अंतर्राज्यीय। यह पूछ क्या रहा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं, किस राज्य में दूसरे राज्यों से आते हैं? तो किस राज्य में आते हैं? महाराष्ट्र से। कहाँ से आते हैं? महाराष्ट्र। और कितने लाख अप्रवासी आते हैं? तो कुल तेईस लाख है, ठीक है, कुल तेईस लाख। अगर संख्या पूछेगा तो तेईस लाख हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री लाख, ट्वेंटी थ्री लाख हो जाएगा, ठीक है, जो भारत के विभिन्न राज्यों से महाराष्ट्र में पहुंचे हैं काम के लिए, व्यवसाय के लिए, रोजगार के लिए। उम्मीद करते हैं कि आपको यह भी अच्छा लगा, यह भी क्वेश्चन जो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में प्रवास की निम्नलिखित धाराओं में से कौन सी एक धारा पुरुष प्रधान है? यानी कि पुरुष जो है एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं किसी भी चीज के लिए, तो वह कहाँ से कहाँ की ओर गमन करते हैं? गांव से गांव की ओर। पहला ऑप्शन है हमारा ग्रामीण से नगर की ओर, यानी कि गांव से शहर की ओर, नगर से ग्रामीण की ओर, ग्रामीण से ग्रामीण की ओर और नगर से नगर की ओर। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा पुरुष, जो पुरुष प्रवास का जो प्रमुख कारण है, यानी कि जो प्रमुख धारा है, किस धारा में मतलब पुरुष प्रवास करते हैं, गांव से शहर जाते हैं। कहाँ जाते हैं? ग्रामीण से नगर जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यदि प्रतिशत में कभी आपसे पूछ ले, अगर प्रतिशत में पूछ ले तो 38% आप कहिएगा, क्योंकि 2001 की जनगणना के अनुसार जितने लोगों ने प्रवास किया है, ठीक है, उसमें से जो पुरुष प्रवास है वो 38% यानी कि गांव से शहर की ओर काम के सिलसिले में वो लोग गए थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस नगरीय समूहन में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? किस नगर में प्रवासी जनसंख्या यानी कि दूसरे अलग-अलग राज्यों से, दूसरे अलग-अलग शहरों से आए हुए लोगों की संख्या सबसे ज्यादा है? 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है और हमारा आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मुंबई। मुंबई नगरीय समूह में सबसे ज्यादा जो है अप्रवासी रहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोगों का हस्तांतरण क्या कहलाता है? जस्ट पहले ही क्वेश्चन में डिस्कशन हो गया है और आप लोग कमेंट कर सकते हैं, वितरण, स्थानांतरण, प्रवास या बक्सर। बक्सर तो जगह का नाम हो गया। क्या हो जाएगा? प्रवास हो जाएगा, एक स्थान से दूसरे स्थान लोगों का हस्तांतरण। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2001 की, 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने लाख लोगों का प्रवास हुआ? भारत में कितने लाख लोग आए अन्य देशों से? तो अभी जस्ट डिस्कस हो चुका है, भारत और बांग्लादेश का मैंने जिक्र किया था। तो कितने लाख लोग आए? 50 लाख लोग आए, जिसमें से 60%, इस 50 लाख में से 60% जो लोग हैं यह कहाँ से आए? 60% लोग बांग्लादेश से आए हैं।
बांग्लादेश से, ठीक है। कहाँ से आए? बांग्लादेश से आए, इतना ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यानी कि अगर आंकड़ा में बात करें, अगर लाख में बात करें तो लाख में कितना हो जाएगा? तीस लाख। कितना हो जाएगा? तीस लाख, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में कौन से पड़ोसी देश से सबसे अधिक प्रवासी आए? 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है, कौन से पड़ोसी देश है, अभी जस्ट डिस्कस हो चुका है, कहाँ से? बांग्लादेश से। और कितने लाख? तीस लाख लोग आए। अगला क्वेश्चन है, एक अनुमान के अनुसार भारतीय डायस्पोरा के कितने लोग 110 देशों में फैले हुए हैं? कितने देशों में फैले हुए हैं, यह भी ध्यान रखना है, कितने देशों में? 110 देशों में। और क्या पूछ रहा है, किसके लोग हैं? भारतीय डायस्पोरा के लोग हैं, यानी कि वैसे लोग जिनका जन्म भारत में हुआ लेकिन वह अब भारत में नहीं बल्कि विश्व के 110 देशों में, 110 अन्य देशों में रह रहे हैं, चाहे किसी भी कारण से, व्यवसाय से, चिकित्सा की वजह से, चाहे जो भी रीजन हो, शिक्षा की वजह से, लेकिन अब वो लोग बाहर रह रहे हैं। तो कितना हो जाएगा? दो करोड़। ऑप्शन हो जाएगा बी, कितना हो जाएगा? दो करोड़। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उससे पहले सेशन अच्छा लग रहा हो तो please like share and subscribe जरूर कर दीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और आप लोग लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि सेशन आपको कैसा लग रहा है। बढ़ते हैं अपने अगले सेशन में। ये मेरा कहना काम है और लेकिन आपका करना भी काम है, आपके, आपका दायित्व बनता है, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट इतना ज़्यादा जो आपको जो इतना क्वालिटी कंटेंट मिल रहा है, ऑब्वियसली जो है मैं बहुत ज़्यादा डीपली नहीं ले जाता हूँ, जितना पढ़ना है उतना ही आपको पढ़ाता हूँ, क्योंकि उससे ज़्यादा पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, खासकर अभी। हाँ, किसी की, किसी का इंटरेस्ट होगा ज्योग्राफी में या किसी का पॉलिटी में, किसी का हिस्ट्री में, तो आगे जब आप ग्रेजुएशन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा जो डीप में है वहाँ पढ़ाया जाएगा या आपको पढ़ना पड़ेगा वहाँ पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की जनगणना में प्रवास की गणना किस आधार पर की जाती है? एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो लोगों का हस्तांतरण होता है, लोगों का स्थानांतरण होता है, वह किस आधार पर की जाती है? जन्म के आधार पर, उसकी गणना जन्म के आधार पे, निवास के स्थान पे, निवास के आधार पर होगा, या जन्म और निवास दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। आंसर करिए आप लोग। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर? ए और सी दोनों हो, ए और बी दोनों हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी है, लेकिन बी पे प्लेस किया हुआ है तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा ए और बी दोनों, यानी कि जन्म का स्थान और निवास का स्थान दोनों के आधार पर की जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रवासी जो नए स्थानों पर जाते हैं क्या कहलाते हैं? जो दूसरे स्थानों पर चले जाते हैं, जैसे बांग्लादेश के संदर्भ में मैंने बताया था, बांग्लादेश के लोग जो आ गए कहाँ पे, बांग्लादेश के लोग कहाँ चले गए? भारत चले गए, तो भारत नया स्थान हो गया उनके लिए, भारत नया स्थान हो गया, और नए स्थान पर आए लोगों को क्या कहा जाता है? आप्रवासी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आप्रवासी।
तो ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पुरुष प्रवास का कारण है, यानी कि जो लोग हैं खास करके पुरुष, वह एक स्थान से दूसरे स्थान क्यों जाते हैं? 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, यहाँ पे मुख्य कारण नहीं पूछा है, इसलिए ध्यान से आंसर करना है आप लोगों को। शिक्षा, रोजगार, व्यवसाय, इनमें से सभी, तो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कौन सा वर्ड नहीं है, मुख्य वर्ड नहीं है, मुख्य वर्ड नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन जो है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्त्रियों का प्रवास किस धारा में सर्वाधिक होता है? भारत में जो स्त्रियों का प्रवास है यह किस धारा में सर्वाधिक होता है? यानी कि स्त्रियां गांव, ग्रामीण से ग्रामीण में ज्यादा जाती हैं, या ग्रामीण से नगर में ज्यादा जाती हैं, नगर से ग्रामीण में ज्यादा जाती हैं, या नगर से नगर में ज्यादा जाती हैं। तो भारत में जो स्त्रियों का प्रवास है, भारत में स्त्रियों का प्रवास है वह ग्रामीण से ग्रामीण में ज्यादा होता है, ठीक है। और कितना प्रतिशत है? 65 प्रतिशत। कितना प्रतिशत है? 65% है, ठीक है। और इसका मुख्य वजह क्या है? जब स्त्रियों की शादी हो, जब लड़कियों की शादी हो जाती है तो अपना घर छोड़ करके वो अपने ससुराल में रहने के लिए चली जाती है, वही उनका घर हो जाता है। इसलिए प्रवास का सबसे ज्यादा जो कारक हो जाता है, यानी कि जो इम्पैक्ट करेगा, जो प्रभावित करेगा, उनकी शादी जो है सबसे ज्यादा इसको प्रभावित करता है। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस राज्य से उत्प्रवासियों की संख्या सर्वाधिक है? यानी कि उस राज्य को छोड़ने वाले लोगों की संख्या ज्यादा है, उस राज्य में लोग ज्यादा निकल रहे हैं काम की तलाश में, रोजगार की तलाश में। तो क्या हो जाएगा हमारा answer? Uttar Pradesh. Option number B जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश हमारा राइट आंसर होगा। जस्ट वेट, उत्तर प्रदेश हमारा राइट आंसर होगा। और कितने लाख लोग निकल करके जाते हैं? 26 लाख, 26 लाख। कितने लाख? 26 लाख। वहीं दूसरे स्थान पे जो है, दूसरे स्थान पे बिहार हो जाएगा, और बिहार से 17 लाख लोग जो है कामकाज की तलाश में कहाँ निकले हैं? बाहर निकले। 2001 का ही डाटा है, उसके बाद अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। यह 2001 का ही डाटा है, ये पेन शायद आपको नहीं दिखेगा, ठीक है, वाइट ही लेना सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। 2001 की जनगणना के अनुसार 31.5 करोड़ प्रवासियों में से सबसे पहले 2001 की जनगणना में लोगों की संख्या कितना थी? एक सौ दो दशमलव नौ करोड़, यानी कि रफली कहें तो 103 करोड़ पॉपुलेशन थी भारत की, ठीक है। 103 करोड़ पॉपुलेशन भारत की थी, उसमें से 31.5 करोड़ यानी कि साढ़े इकतीस करोड़ प्रवासियों में से साढ़े इकतीस करोड़ कौन थे? प्रवासी थे जो विदेशों से भारत आए, जो भारत के अन्य राज्यों से दूसरे राज्यों में गए, कुल मिलाकर साढ़े इकतीस करोड़ थे। इनमें से कितने करोड़ लोगों ने पिछले 10 वर्षों में अपना निवास स्थान बदल दिया है? बात करें 2011-12 के बाद की बात की जा रही है और अभी तक की बात की जा रही है, ये सालों में कितने लोगों ने बदल दिया, एक तरह से अनुमानित आंकड़ा है। तो हमारा आंसर हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 9.8 करोड़। कितना हो जाएगा? 9.8 करोड़ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो अपने मूल स्थान से निकलकर अन्यत्र बस गए, यानी कि कहीं दूसरे स्थान पे चले गए, उनकी संख्या कितनी हो जाएगी? अभी जस्ट अगर आपको नंबर पता चल जाएगा 31.5 करोड़ है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग 103 करोड़ के आसपास जनगणना जनसंख्या है, जिसमें से 31.5 करोड़ लोग जो है कहाँ चले गए, दूसरे स्थान पे चले गए। तो लगभग प्रतिशत बनता है 30 प्रतिशत। कितना बनेगा? 30 प्रतिशत बनेगा। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, जनसंख्या स्थानांतरण के कि, स्थानांतरण कितने प्रकार का होता है? तो दो ही प्रकार का होगा ना, आप्रवास या उत्प्रवास। इसी वजह से तो लोग एक जगह से दूसरे जगह जाएंगे, तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा दो प्रकार का, ठीक है। और कौन कौन सा हो जाएगा? एक तो आप्रवास हो जाएगा और दूसरा उत्प्रवास हो जाएगा, ठीक है, दूसरा उत्प्रवास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस महाद्वीप में भारत का पहला प्रवास हुआ था? अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप या अमेरिका? तो कहाँ पे हुआ था? अफ्रीका में हुआ था। जब भारत ब्रिटेन का उपनिवेश था उस समय बिहार, उत्तर प्रदेश से जो मजदूर है इनको लिए जाता जाता था अफ्रीका में, और वहां पे इनसे काम करवाया जाता था, कृषि संबंधित काम करवाए जाते थे, खास करके रोपण कृषि करवाई जाती थी, और उनके साथ गुलामों जैसा, दासों के जैसा व्यवहार किया जाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है? नहीं है, 2018 और 21 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, 2018-21 में पूछा गया क्वेश्चन है, अपकर्ष कारक नहीं है, ठीक है। जनसंख्या प्रवास के जो कारक होते हैं या दो कारक होते हैं, कौन कौन से? अपकर्ष कारक और उत्कर्ष, अपकर्ष कारक और प्रतिकर्ष कारक। अगर अपकर्ष कारक नहीं है तो कौन सा होगा? प्रतिकर्ष कारक होगा। अगर अपकर्ष कारक नहीं है तो प्रतिकर्ष कारक होगा। और ऑप्शन देखते हैं हम, रहन सहन की निम्न दशाएं और रहन सहन की अच्छी दशाएं, यानी कि दोनों जो ऑप्शन है यही एक दूसरे का विरोधाभास कर रहा है, यही एक दूसरे को काट रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है यहीं पे, तो इसी दोनों में से कोई एक सा हो जाएगा। अगर लोग अपनी मर्जी से जाते हैं, ठीक है, अपनी मर्जी से पढ़ने के लिए हो गया, जैसे मान लीजिए, या कहीं उनको बहुत अच्छी जॉब मिल गई, रहने की अच्छी व्यवस्था, अच्छी शिक्षा मिल गई, तो यह हो जाएगा अपकर्ष कारक, यानी कि जो पॉजिटिव वे में होगा ये अपकर्ष कारक। लेकिन वो सारे रीजन जो किसी व्यक्ति को एक स्थान छोड़ने के लिए बाध्य करते हैं, मजबूर करते हैं, तो जो मजबूर करते हैं वह प्रतिकर्ष कारक में आते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है अपकर्ष कारक नहीं है, यानी कि प्रतिकर्ष कारक है, मजबूरी बस गए होंगे, तो रहन सहन की निम्न दशाएं यह जो हो जाएगी, रहन सहन की जो निम्न दशाएं होंगी, इस वजह से लोग छोड़ करके शहरों में या नगर में चले जाते हैं, दूसरे जगह चले जाते हैं जहां रहन सहन की अच्छी दशाएं होती हैं, तो वह क्या हो जाएगा? प्रतिकर्ष कारक हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्वेंटी वन ही था ना, हाँ। प्रतिकर्ष अपकर्ष कारक उत्तरदायी है, यानी कि दोनों के लिए, दोनों दिया गया है यहाँ, जो प्रतिकर्ष कारक है और अपकर्ष कारक, इस वजह से क्या होता है, लोग दोनों कंडीशन में अपना जो मूल स्थान है या छोड़ करके जाते हैं, या जहां रह रहे हैं वो छोड़ करके जाते हैं, तो दोनों का जो होगा उत्तरदायी कारक होगा प्रवास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रवास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उपनिवेशिक, उपनिवेश काल में भारत से गए प्रवासी श्रमिक मॉरिशस व कैरेबियन देशों में क्या करते थे? तो मैंने आपको बताया, अगर आपने ध्यान से मेरी बातें सुनी होगी तो आपको याद होगा, या अगर आप जानते हैं तो कमेंट कीजिए। रोपण कृषि, उद्योग, व्यापार या खनन, क्या करते थे? रोपण कृषि करते थे। ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में सर्वाधिक प्रवास होता है। ग्राम से नगर को पुरुष प्रधान है, यानी कि लोग जो पुरुष है ये जा, जाते हैं, ग्राम से ग्राम को महिला प्रधान है, नगर से नगर को पुरुष प्रधान है, तो नगर से नगर को महिला प्रधान है। ठीक है, तो सर्वाधिक प्रवास जो होता है, अगर मैं पुरुष के संदर्भ में बात करूं, यहाँ से पुरुष के संदर्भ में बात करूं तो ग्राम से नगर को होता है। कहाँ पे होता है? ग्राम से नगर को। वहीं महिला के संदर्भ में बात करूं तो महिला के संदर्भ में अभी जस्ट डिस्कशन हुआ है, महिला के संदर्भ में क्या हो जाएगा? ग्राम से ग्राम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में अंतर्राज्यीय प्रवास में सर्वप्रमुख है, यानी कि इसका आंसर जो है आंसर ए नहीं होगा, बल्कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे पुरुष दे देता तो ए हो जाता, अगर महिला देता तो बी हो जाता। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में अंतर्राज्यीय प्रवास में सर्वप्रमुख है, अंतर्राज्यीय प्रवास में, ठीक है, एक राज्य से दूसरे, ग्राम से नगर में पुरुष प्रधान, ग्राम से ग्राम को महिला प्रधान, नगर से नगर को पुरुष प्रधान या नगर से ग्राम को महिला प्रधान। तो यह हमारा आंसर हो जाएगा ग्राम से नगर में पुरुष प्रधान, ऑप्शन ए जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत में अंतर्राज्यीय प्रवास यानी कि एक राज्य से दूसरे स्थान में जो लोग जाते हैं, गांव से नगर में जाते हैं और पुरुष ज्यादा जाते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन पे अगर देखते हैं तो भारत में यहाँ पे दिया गया है सर्वाधिक प्रवास होता है। क्या होता है? सर्वाधिक प्रवास होता है। तो महिलाओं की संख्या कितना है? 65% और पुरुषों का है 38%। तो सबसे ज्यादा क्या हो जाएगा? ग्राम से ग्राम महिला प्रधान हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्योंकि पुरुष प्रधान सबसे ज्यादा अंतर्राज्यीय प्रवास जो होता है पुरुषों का होता है, इसलिए हमारा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर जो होगा ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो लोगों के निवास स्थान अथवा उद्गम स्थान को छुड़वाने का कारण बनते हैं कहलाते हैं। छुड़वाने का कारण, लोग छोड़ के नहीं जा रहे हैं, छुड़वाने का कारण बने, यानी कि बाध्य किया गया उनको किसी न किसी वजह से, या किसी वजह ने उनको बाध्य किया, जो अपना निवास स्थान या अपना उद्गम स्थान जहां वो पैदा हुए, जहां पले बढ़े, वो छोड़ करके कहीं और जा रहे हैं, तो क्या हो गया? निगेटिव सेंस में हो गया, यानी कि क्या हो जाएगा? प्रतिकर्ष कारक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रतिकर्ष कारक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रवास के वे कारण जो विभिन्न स्थानों से लोगों को आकर्षित करते हैं कहलाते हैं। मतलब कि जैसे मान लीजिए मुंबई है, दिल्ली है, आकर्षित करता है, उद्योग है, अच्छी अच्छी इंस्टीट्यूट है, अच्छे अच्छे अस्पताल हैं, तो क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, तो क्या हो जाएंगे, या अपकर्ष कारक हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, अपकर्ष कारक। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में ग्राम से नगर को होने वाले प्रवास, प्रवास यानी कि गांव से जो नगर में जाते हैं उनसे कौन सी पर्यावरणीय समस्या प्रमुख रूप से उत्पन्न होती है? कौन सी समस्या के बारे में बात की जा रही है? पर्यावरणीय समस्या। लिंगानुपात असंतुलन नहीं, ध्वनि प्रदूषण है, लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है प्रमुख, प्रमुख हो जाएगा गंदी बस्तियों का फैलाव। ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। प्रदूषण होगा, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण, वनों की कटाई होगी, कचरों के निपटारन में प्रॉब्लम आएगी, जो नगर की बसावट है यह कहीं ना कहीं असंगठित हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होती है। यह पर्यावरणीय समस्याएं जितना मैंने आपको बताया, लेकिन यहाँ पूछ रहा है सबसे प्रमुख समस्याएं, तो गंदी बस्तियों का फैलाव हो जाता है, जैसे मुंबई का धारावी हो गया, दिल्ली में कई बार आप लोगों ने सुना होगा कि जो गंदी बस्तियां थी उसको हटाने का निर्देश दिया गया है। तो जो पर्यावरणीय समस्या आती है, जो पर्यावरण से रिलेटेड समस्या आती है, उनमें से सबसे प्रमुख क्या हो जाएगा, गंदी बस्तियों का फैलाव हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको सारे question answer अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ अब कमेंट भी कर दीजिए कि सेशन आपको कैसा लगा। मिलते हैं फिर अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you.